हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? और आज हम ऐसा नुस्खा बताने जा रहे हैं जो एक स्वामी जी के द्वारा बताया हुआ, हमारे घर में जो स्वामी जी थे उन्होंने बताया था और ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है। तो इसको जैसे कमर में दर्द है, कभी-कभी लिकोरिया की बीमारी होती है तो उससे भी कमर में दर्द हो जाता है, कभी-कभी सर्दी से भी कमर में दर्द हो जाता है और बच्चे होने के बाद में कमर में दर्द रहता ही रहता है ज़्यादातर महिलाओं को। तो उसके लिए हम एक बहुत ही अच्छा उपाय बताएंगे, अच्छा नुस्खा बताएंगे जो कि आप लोग प्रयोग करके और बहुत ही अच्छा है। ये प्रयोग करने के बाद में आपको खुद पता चलेगा कि ये अच्छा है। तो ये नुस्खा है, ये लहसुन लेना है आपको। जैसे आपने इतना सा लहसुन ले लिया और उसको क्या करना है, छीलना है। किसी दिन अगर आप लोग कहेंगे तो किसी दिन वीडियो भी बना देंगे, इसकी खीर बनाई जाती है। तो इसको छील लेना है और इसको छीलने के बाद में दूध पकाना है। दूध पकान जब पकने लगे, उबलने लगे, उसमें बॉयल आ जाए तो उसके बाद में ये इसको डाल देना है। और लहसुन की जो कलियां हैं इनको छील के रखना है। छील और छीलने के बाद में जब दूध बॉयल हो जाए तो उसमें डाल दो और धीरे धीरे पकने दो उसको। कम से कम धीमी धीमी आंच पे आधा घंटा के लिए उसको छोड़ दो। उसके बाद में जब वो लहसुन पक जाए तो वो खीर बन के तैयार हो जाती है। और खीर जो है उसको खाना है आपको दो चम्मच, दो ढाई चम्मच सुबह शाम दोनों टाइम खाना है। और आप ये इस नुस्खे को अगर एक हफ्ते तक करेंगे तो उससे बहुत ही ज़्यादा आपको फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि ये आजमाया हुआ नुस्खा है। और कमर में दर्द तो हो ही जाता है, तो उसके लिए बहुत ही ये अच्छा है। तो हम हमारे पास ये जानकारी थी तो आप लोगों के साथ शेयर की। और अगर आप लोग कहेंगे तो खीर भी बना के दिखाएंगे। इसको छीलना है और बस इसको दूध में खौलते डाल देना है, थोड़ी देर उसको पकाना है तो खीर पक जाए, उसके बाद में इस्तेमाल करना है। तो यही ये लहसुन है, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है कमर दर्द के लिए। और भी बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, लेकिन आज हमने ये लहसुन कमर दर्द के लिए बताया, तो आप लोग ज़रूर ट्राई करके देखना और आपको फ़ायदा होगा, एक हफ्ते में ही फ़ायदा होगा। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।